हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग प्रीपोजिशन पढ़ने वाले हैं। आपको पता होगा हम लोग अभी प्रीपोजिशंस का पोस्टमार्टम कर रहे हैं दोस्त, जिसको हम लोग ऑटोप्सी भी बोलते हैं। आ, आज हम लोग टू का पोस्टमार्टम करेंगे दोस्त। मतलब टू का यूज़ कहाँ कहाँ करेंगे। पिछली बार हम लोग FROM का यूज़ किए थे, आज हम लोग TO करेंगे। ऐसे ही हम लोग आने वाले वीडियो में जो सबसे ज़्यादा यूज़ प्रीपोजिशंस हैं उन सारे Prepositions का हम लोग एक एक करके उनका पोस्टमार्टम करेंगे दोस्त। मतलब इस तरह से सीख लेंगे कि अब उनका यूसेज नहीं बचेगा। जैसे हम लोग नाउन के साथ लगाते हैं, एडजेक्टिव के साथ लगाते हैं, वर्ब के साथ लगाते हैं, मतलब मोटे तौर पे अब बोला जाए तो इसके बाद अब उनका यूसेज नहीं बचेगा। हम लोग FROM का सीखे हैं, आज हम लोग TO का सीखेंगे दोस्त। टू, टू में क्या देखेंगे दोस्त? Verb plus to plus object, यानी कि वर्ब के बाद TO लगेगा और उसके बाद ऑब्जेक्ट लगेगा। आपको हम पहले ही पता है जो हम यहाँ पर लिख रहे हैं दोस्त, ये किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आया हुआ सेंटेंस है, पहला चीज। दूसरा, जो हम यहाँ पर वर्ब लिख रहे हैं इतना ही नहीं है दोस्त, इससे और भी अधिक है, बट जो सबसे ज़्यादा यूज होता है, जो एग्जाम्स में आते हैं, उनको हम यहाँ पर पॉइंट आउट करने का ट्राई किए हैं दोस्त, ठीक है। जैसे add, admit, argue, amount, appeal, appointment, attend, belong, come, confine, invite, introduce, contribute, consent, forward, go, give, keep, listen, object, surrender, submit, proper, इस तरह के वर्ब के बाद TO लगता है दोस्त एंड देन ऑब्जेक्ट, ठीक है। जनरली हम लोग ऐसे इस्तेमाल करते हैं। अगर हम लोग एग्जाम्पल देखें, आई गो टू स्कूल, यहां देखिए TO लगा हुआ है। आई गो टू स्कूल, मैं स्कूल प्रतिदिन जाता हूं। I go to school daily, मैं प्रतिदिन स्कूल जाता हूं। हमारे गो के साथ TO लग रहा है दोस्त। He is listening to the radio, मतलब वो रेडियो सुन रहा है, ठीक है, लिसनिंग टू रेडियो। याद रखिएगा ये सब, अ, preposition जो है एग्जाम्स में बहुत अधिक आते हैं, खास करके कॉमन एरा में, फिल इन द ब्लैंक्स में, क्लोजेट सेट में तो भरमार रहता है दोस्त, इसलिए ध्यान दीजिएगा। लिसनिंग टू बहुत जबरदस्त है। The water came to our neck, मतलब पानी हमारे गर्दन तक पहुंच गया, ठीक है। इसके इस्तेमाल हम लोग बहुत सारे जगह पे करते हैं। कभी-कभी हम लोग तुलना करने के लिए भी कहते हैं अब तो पानी स्तर से ऊपर उठ रहा है, कभी यहां पर भी कर सकते हैं, या इस तरह से भी कर लेते हैं कि रियल में आप पानी के अंदर में डूबे हो और पानी का जो लेवल है it come up, come up to this place, ऐसे भी हम लोग कर लेते हैं दोस्त। यहां पर TO लगाते हैं। He invited him to dinner, जैसे कोई किसी को खाने पे बुलाता है, दावत कर देता है, तो हम लोग ऐसे कहते हैं invited him to dinner. I agree to him, यहाँ एग्री टू हिम मतलब क्या हो जाता है दोस्त, मैं उससे सहमत हूं।
मैं उससे सहमत हूं, इसलिए ध्यान दीजिएगा, सहमत होने के सेंस में भी हम लोग यहां पर टू का इस्तेमाल किए हैं। He introduce his girlfriends to me, दोस्त नहीं, बट सेंटेंस है, I have TO read it, और हम लोग को जानना भी चाहिए कि उसने अपनी, अ, महिला मित्र को मुझसे परिचय करवाया। ठीक है, इंट्रोड्यूस करना मतलब परिचय करवाना होता है, जैसे हम लोग इंट्रोडक्शन बोलते हैं ना, अपना स-, परिचय देने के लिए बोलते हैं। In the same fashion introduce his girlfriend to me. ठीक है, इस तरह से हम लोग यहां पर एग्जाम्पल को पढ़ते हैं दोस्त। नेक्स्ट है adjective plus to plus object. Adjective के बाद भी हम लोग टू का प्रयोग करते हैं दोस्त, एडजेक्टिव के बाद टू का प्रयोग कर रहे हैं। मतलब आप देखेंगे यहां अकस्टम्ड, देखिए बहुत सारा आपको लगेगा कि वो वर्ब है, आपको बहुत सारा लगेगा कि वो वर्ब है, लेकिन वो एडजेक्टिव की तरह सेंटेंस में यूज होता है। आपको आने वाले कुछ वीडियोस में हम आपको सिखाएंगे वर्ब का फॉर्म कैसे यूज करते हैं, वर्ब का फॉर्म कैसे यूज करते हैं और उसका अर्थ कैसे निकलता है। आप हमारा वर्ब का वीडियो देखिएगा, उसका लिंक हम यहाँ डाल दे रहे हैं दोस्त, आपके आई बटन में दिख जाएगा आपको, वहां ध्यान से देखेंगे। बिल्कुल वर्ब अगर आपको ढंग से धम-, समझ में आ रहा होगा तो आप इसका यूसेज भी बिल्कुल उसी तरह से करेंगे। ऐसा नहीं कि हर वर्ड जो है वो वर्ब है, एडजेक्टिव तो होता ही है दोस्त, वर्ब का थर्ड फॉर्म भी एडजेक्टिव के तरह यूज होता है। ठीक है, हम उसके लिए स्पेशल आपके लिए वीडियो बना के देंगे, यहां पर समझेंगे दोस्त। Accustomed, applicable, blind, common, contrary, deaf, equivalent, faithful, hostile, inferior, indifferent, favourable, junior, superior, loyal, married, new, opposite, related, profitable, preferable, partial, similar, true, इन सब के साथ हम लोग टू का प्रयोग करते हैं एंड देन ऑब्जेक्ट लगाते हैं दोस्त। अब यहां समझेंगे कुछ एग्जाम्पल्स को भी हम लोग देखेंगे यहां पर, जैसे I prefer fish to meat. देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है दोस्त, याद रखिएगा। <clears throat> Prefer this to that, what does it mean? It means होता है कि हम मछली को मीट से ज्यादा पसंद करते हैं, मतलब मैं मछली को मीट से ज्यादा पसंद करता हूं। जैसे आपको बोला जाता होगा कहीं आप जाएंगे, आपको चाय पियेंगे कि कॉफी लेंगे, जब आपसे पूछा जाता है तो आप क्या बोलते हैं? <clears throat> मुझे कॉफी ज्यादा पसंद है, तो I prefer coffee to tea, ऐसे हम लोग बोलेंगे दोस्त। प्रीफर टू मतलब उससे, उसके कंपैरिजन में आपको ज्यादा पसंद है।
Got the point? He is junior और सुपीरियर टू मी, मतलब वो मेरे से जूनियर है। जूनियर मतलब छोटा, छोटे क्लास में हो सकता है, ओहदे में हो सकता है, पोजीशन में हो सकता है। सुपीरियर मतलब किसी भी तरीके से हो सकता है, सीनियर हो सकता है, सीनियर, सुपीरियर, इंफीरियर, यहां पर सबके साथ टू लगता है दोस्त। ये फिक्स है, आप बहुतों के मुंह से सुन लेंगे सीनियर, अरे ये तो सीनियर लगता है, कंपेरेटिव डिग्री है। सुपीरियर, अरे कंपेरेटिव डिग्री लगता है। इंफीरियर कंपेरेटिव डिग्री लगता है। ऐसा नहीं होता है दोस्त, ये सब कोई डिग्री नहीं है, ये सब देखने में भले ही डिग्री लगता हो, ठीक है, डिग्री जैसा काम नहीं करता। इसके साथ देन लगाते हैं हम लोग। कंपेरेटिव डिग्री में क्या करते हैं दोस्त, taller than, I am taller than you, ठीक है, you are better than me, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं कि आप मुझसे ज़्यादा अच्छा हैं, मैं आपसे ज़्यादा लंबा हूं, कुछ ऐसा हो सकता है। बट यहाँ टू का प्रयोग करते हैं, सुपीरियर टू, बहुतों के मुंह से आप सुन लेंगे I am senior than I, you are senior than I, आपके बहुतों के मुंह से सुनेंगे आप, ठीक है, you are senior than I, but ये सेंटेंस सही नहीं है, तो आपको क्या बोलना चाहिए, you are senior to me. समझ में आ रहा है दोस्त? बहुत सारे लोग यूज करते हैं, बट आपको ध्यान रखना है गलती कहां हो जाएगी आपसे। He is senior to me, superior to me, inferior to me, ऐसे। This school is opposite to my house. यहां पर अपोजिट मतलब क्या होता है, उल्टा नहीं भैया, सामने। ये जो, ये जो विद्यालय है मेरे घर के सामने है, मतलब मेरा घर ऐसे है और वो विद्यालय जो है सड़क के दूसरी हाथ में है। बहुत लोग क्या बोलते हैं, पल्ली हाथ में, बट ऐसा नहीं बोलते हैं, मेरे घर के सामने है। This school is opposite to my house. Rainy season is favourable to the farmer. Favourable to मतलब उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है। अरे भैया बारिश होगी तब तो अनाज होगा और वही अनाज हम लोग को मिलेगा, तो इसका मतलब क्या निकलता है, rainy season is favourable to the farmer. यहां पर क्या लग रहा है दोस्त, to, favourable to. This is an adjective and after that we are just putting to. तो ये हमारा इस सेक्शन को कवर कर रहा है दोस्त, adjective plus to plus object. Clear हुआ? अब हम लोग लगाते हैं दोस्त टू को नाउन के बाद लगाते हैं दोस्त। यानी देखिए यहां पर हम लोग वर्ब के साथ देख लिए, एडजेक्टिव के साथ देख लिए, now the times for noun, noun के बाद हम लोग टू का इस्तेमाल करेंगे दोस्त। Attention, access, alternative, approach, aversion, attitude, answer, danger, reply, response, slave, stranger, thankful, grateful, witness, way, limit, obedience, exception, invitation, cruelly, disagree के साथ हम लोग टू प्लस ऑब्जेक्ट लगाते हैं दोस्त। आपको हम बार बार बोल रहे हैं कि सिर्फ इतना ही वर्ड नहीं होता है, इसके साथ और भी होते हैं, क्योंकि हजारों लाखों वर्ड हैं दोस्त हमारे इंग्लिश में और we are using all those. तो अब इसमें हमको समझना है कि इनके साथ ज़्यादातर इस्तेमाल हम लोग टू करते हैं, ठीक है। जैसे he is on his way to work या होम या ऑफिस, पार्क, आप कहीं पर भी लगा सकते हैं।
जैसे वह कहाँ है भैया, तो वह अपने ऑफिस जाने के रास्ते पे, मतलब आप निकल गए हैं, ऑन द वे हैं, कहाँ जा रहे हैं भैया, तो ऑफिस जा रहे हैं। आप ऑन द वे हैं, कहाँ जा रहे हैं, पार्टी में जा रहे हैं। ऑन द वे हैं, कहाँ जा रहे हैं, स्कूल से छूटे हैं, घर जा रहे हैं। In the same fashion he is on his way to work और टू होम। ठीक है, it is five to eleven, समझ रहे हैं, फाइव टू इलेवन, जैसे हम लोग क्या बोलते हैं, पांच से लेके दस तक। बच्चों सवाल बनाओ, five to ten, five to eleven, four to seven, हम लोग ऐसे करते हैं। तो इस तरीके से भी हम लोग यहां पर टू का प्रयोग कर लेते हैं दोस्त। ठीक है, I will be grateful to you, I will be thankful to you, मैं आपका काम का आभारी रहूंगा, कृतज्ञ रहूंगा। ऐसे हम लोग एक्चुअली लिखते हैं, लेटर लिखते हैं, फॉर्मल लेटर, तो उसमें हम लिखते हैं। ठीक है, आंसर टू द क्वेश्चन, आप लोग को एग्जाम में मिलता होगा क्वेश्चन, उसमें लिखा जाता होगा कि आप इन प्रश्नों का उत्तर दें, these are compulsory questions and, uh, you have to attempt all those questions. इस तरह से क्वेश्चन आता होगा, तो atte-, answer to, attempt to, please reply to me as soon as possible, जब जितना जल्दी हो सके आप मुझे इसका उत्तर दीजिए। समटाइम्स ऐसा होता है कि हम लोग को कोई कॉल करते हैं, को फोन नहीं उठाता है, तो हम लोग क्या करते हैं, वॉइस मैसेज छोड़ देते हैं कि जितना जल्दी हो सके आप हमको कॉल बैक कीजिए, कुछ अर्जेंट है, इसलिए लोग वॉइस मैसेज छोड़ते हैं या कुछ इंपॉर्टेंट काम होगा। ठीक है दोस्त, reply to, count from ten to twenty, दस से बीस तक की गिनती करें आप, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस एंड बीस, something like this. Count from ten to twenty. To me this seemed silly, यहां पर टू मी का मतलब क्या निकलेगा दोस्त, पता है, जहां तक मेरी बात है, मतलब जब भी कोई टू मी लगाता है तो ये उसका खुद का ओपिनियन हो जाता है। तो हम लोग क्या बोलते हैं, अकॉर्डिंग टू मी भी बोल सकते हैं, अकॉर्डिंग टू मी, मेरे अनुसार। ये यहां पर टू मी का मतलब निकलता है मेरे हिसाब से, जहां तक मेरा सवाल है। या फिर इसके जगह पर हम लोग ये भी बोल सकते हैं as far as I am concern, जहां तक मेरा सवाल है। ठीक है, अब उसके बाद जो आपको इच्छा होती है बोलने की, अपने मन की बातों को आप बोल सकते हैं। यहां पर क्या बोलेंगे, दिस सीम्ड सिली, ये मुझे बहुत बेवकूफ, बेवकूफाना लगता है, जहां तक मेरी बात है ये बहुत बेवकूफाना, अ, लगता है या है, या जैसे भी आप इसको चाहें, जिस टेंस में चाहें, जैसे मर्जी आप अपने हिसाब से उस तरह की बातों को यूज कर पाएंगे। Six is to three as ten is to five. अब यहां देख रहे हैं कैसे है, हम लोग याद है मैथमेटिक्स पढ़ते हैं, रेशियो प्रोपोर्शन पढ़ते हैं, उसमें अक्सर हम लोग ऐसा क्वेश्चन हम लोग के सामने में आ जाता है रेशियो प्रोपोर्शन में कि जैसे six is to three as ten is to five, जैसे छः और तीन का जो रिलेशन है वैसे ही टेन और फाइव का है, यानी कि थ्री टू ज़ा सिक्स एंड फाइव टू ज़ा टेन, सेम रिलेशन है ना, प्रोपोर्शन है। यहां पर रेशियो है, टू लगाते हैं तो रेशियो हो गया और एज के बाद लगा रहे हैं तो ये प्रोपोर्शन में काउंट हो जाएगा दोस्त। ठीक है, रेशियो और प्रोपोर्शन में लग रहा है।
It is ten miles to Delhi, मतलब वहाँ से जहाँ पर ये बात आप सेंटेंस का यूज किए हैं, जिस जगह पर ये सेंटेंस का यूज किया जा रहा है वहाँ से दिल्ली जो है दस मील की दूरी पर है। It is ten miles to Delhi, मतलब फ्रॉम हियर, मतलब जहाँ पर ये सेंटेंस बोली जा रही है। जैसे आप जाते रहते हैं, बाइक चला रहे होते हैं, कार चला रहे होते हैं, आप कहीं से बस से जा रहे होते हैं, ट्रेन से जा रहे होते हैं, तो you might be seen a small milestone. सड़क के किनारे एक छोटा छोटा माइलस्टोन लगा रहता है और उसके ऊपर लिखा रहता है कि आगे वाला जो जगह होता है वो फलना दस किलोमीटर, बीस किलोमीटर, सौ किलोमीटर, एक सौ इक्कीस किलोमीटर, समथिंग लाइक दैट। तो ये सेंटेंस उस जगह के लिए यूज किया जा रहा है कि जहाँ पर आप उस माइलस्टोन को देखे हों या फिर आप यूज किए हों, वहाँ से इस जगह के लिए यूज कर रहे हैं तो टू का प्रयोग करते हैं दोस्त यहाँ पे। ठीक है दोस्त, अब हमको ऐसा लग रहा है कि आप लोग को टू अच्छे समझ में आया होगा। जैसे हम लोग हर प्रीपोजिशन को समझने की कोशिश कर रहे हैं, पहले फ्रॉम को समझे हैं, अभी टू को समझे हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में दोस्त हम लोग एक अलग Prepositions को, उसका हम लोग पोस्टमार्टम करेंगे, उसको सीखेंगे। आप चाहें तो पिछला वीडियो देख सकते हैं। और हम लोग का चूंकि preposition का सीरीज चल रहा है दोस्त, पूरा पार्ट्स ऑफ स्पीच का सीरीज चल रहा है, आप जरूर देखें, देखेंगे आपको समझ में आएगा। उसके बाद आप एग्जामिनेशन में आया हुआ कोई भी क्वेश्चन सेट निकालेंगे, उसको अटेम्प्ट करने की कोशिश करें। हमको ऐसा लगता है कि आपका बहुत सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, आपके पास इश्यूज बहुत कम बचेंगे। अगर कुछ आपको ऐसा लगता है कि नहीं हमको और भी जानना चाहिए, कुछ और भी चीज़ सीखना चाहिए, आप हमारे कमेंट बॉक्स में डालें दोस्त, हम उसके लिए आपको हेल्प करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय। बढ़िया से पढ़ाई कीजिए दोस्त। डन।